नमस्कार साथियों, राजस्थान अड्डा पर आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। जितने भी साथी हैं सभी विद्यार्थी मिलकर एक बार सेशन को अच्छे से लाइक शेयर कर देंगे और जुड़ जाएंगे आज के सेशन में। आज अपन बात करने वाले हैं RSMSSB LDC जो 2018 में आई थी और लगभग नहीं 100% है कि 2023 में चुनाव से पहले पहले ये वैकेंसी आएगी और बहुत बड़ी वैकेंसी आएगी। अब इसके ऊपर आज अपन विस्तृत चर्चा करते हैं कि इसकी योग्यता क्या है, पहले की 2018 के अंदर इसकी कट ऑफ क्या थी, सिलेबस क्या होता है, तो पूरी की पूरी चर्चा करेंगे आज के सेशन में। कितने नंबर का पेपर होता है, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, कौन-कौन से टॉपिक इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं, तो सारे सवालों के जवाब आज आप लोगों को इस सेशन के माध्यम से मिल जाएंगे। तो बिल्कुल मेरे नौजवान विद्यार्थियों, करना कुछ नहीं है। अगर मैं पहले आपसे बात करूं कि भैया इसकी योग्यता क्या होती है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है, तो पहले मैं आपको बता दूं कि इसका पेपर जो होता है वो 300 नंबर का होता है। पेपर की अगर अपन बात करते हैं तो पेपर इसका कितने नंबर का होता है, 300 नंबर का होता है। और एक ही दिन में इसके दो पेपर होते हैं, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। ये दोनों पेपर को क्वालिफाई करने के लिए क्या करना पड़ता है, इसके अंदर 40% मार्क्स की आवश्यकता पड़ती है। ये नहीं कि जिसके 40% एक सब्जेक्ट में नहीं आ रहे हैं तो वो क्या विद्यार्थी इसमें क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। ये पहली बात बता देता हूं कि पहली और मोस्ट इंपोर्टेंट बात क्या है, इसमें 40% की सभी सब्जेक्ट के अंदर क्या है, आवश्यकता होती है। पहला जो पेपर होता है उसमें आपकी कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं। अगर मैं पहले पेपर की बात करता हूं तो मैथमेटिक्स आती है और दूसरी आपका राजस्थान का जीके जीएस आता है और आपकी साइंस आती है। तीन सब्जेक्ट से रिलेटेड इसमें आपसे पहले जो पेपर होगा उसमें तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। राजस्थान का जीके हो गया, भले उसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी कल्चर देख लो, और आपका क्या हो गया, मैथ हो गई, और तीसरा आपका जनरल साइंस हो गई जो दैनिक जीवन में आप लोगों के लिए हमेशा उपयोग होती है। अब ये जो पेपर है ये 150 परसेंट इसमें पूछेगा और कितने नंबर का है, 100 नंबर का, और 3 घंटे का समय मिलेगा। लेकिन इसमें मेन बात जो है वो मैं बता रहा हूं आपको, यहां पर क्या पूछेगा, साइंस के भी 50 क्वेश्चन है, जीके के भी 50 क्वेश्चन है और आपकी मैथ के भी 50 क्वेश्चन है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि मैथ में तो 50 क्वेश्चन है, 50 नंबर के पूछता है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है। 2018 का भी आप लोगों ने देखा होगा पेपर, 2013 का भी आप लोगों ने देखा होगा पेपर कि साइंस के 50 क्वेश्चन 50 नंबर के आते हैं, बाकी जो 100 क्वेश्चन साइंस और जीके के क्वेश्चन आते हैं ये 50 नंबर के 100 क्वेश्चन आते हैं। पहला पेपर तो आपका इसका हो गया।
अब जो दूसरा पेपर होगा वो केवल और केवल किसका होगा, हिंदी और इंग्लिश का होगा। जनरल हिंदी और क्या आपकी बोले गुरुजी इंग्लिश। और यहां पर दोनों के अंदर पिचहत्तर पिचहत्तर क्वेश्चन पूछेगा और कितने नंबर का, सौ नंबर का क्वेश्चन यहां से पूछेगा दोनों सब्जेक्ट के अंदर, हिंदी और इंग्लिश के अंदर कितने के पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन, यानी कि डेढ़ सौ पर्सन है और सौ नंबर के हैं। और यहां पर टोटल क्वेश्चन आपके डेढ़ सौ हो गए और वही तीन घंटे का समय इसमें मिलता है। अगर इन दोनों पेपर के अंदर आप लोग क्या करते हैं, क्वालिफाई करते हैं, तो किसके लिए आप एलिजिबल हैं, फेज टू के लिए एलिजिबल है। और यहां पर क्या करना पड़ता है आपको, चालीस परसेंट मार्क्स अनिवार्य है दोनों पेपर के अंदर। और अगर ये चालीस परसेंट मार्क्स आपके आते हैं तो फेज टू के अंदर आपको क्या करना पड़ता है, टाइपिंग की। टाइपिंग आपकी सौ नंबर की होती है, पचास नंबर की हिंदी इंग्लिश, पचास की हिंदी और पचास की इंग्लिश। देखो कि हिंदी और इंग्लिश में भी क्या क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले देखो आपकी स्पीड टेस्ट आएगी हिंदी में पच्चीस मार्क्स की और कितना समय मिलेगा आपको, दस मिनट का समय मिलेगा। और अगर मैं एफिशिएंसी टेस्ट की बात करता हूं तो वो भी कितने बोले गुरुजी, पच्चीस मार्क्स के आएंगे दस मिनट के, यानी कि हिंदी में आपका पचास मार्क्स का काम हो गया। यहां पर भी आपको मिनिमम मार्क्स नौ नंबर आपको यहां पर अवेलेबल यानी कि जरूरी है। पचास में से नौ नौ नंबर यानी कि दोनों में पच्चीस पच्चीस है तो नौ इसमें और नौ इसमें, यानी कि नौ पचास में से कितने, अट्ठारह नंबर की यहां पर आप लोगों को आवश्यकता है। ये जरूरी है, आप लोगों को लाना ही लाना है। अगर दूसरी बात करता हूं किसकी, इंग्लिश की, वहां पर भी क्या, अगर स्पीड टेस्ट की बात करता हूं तो वही पचास, पच्चीस और पच्चीस दोनों में होते हैं। पच्चीस की आपकी क्या है, यहां पर लिख देता हूं, ये लो, पच्चीस की आपकी क्या है बोले गुरुजी टाइपिंग है, और पच्चीस की आपकी क्या है, एफिशिएंसी टेस्ट है। यहां पर भी क्या आपको नौ नौ नंबर की आवश्यकता है, यानी कि यहां पर भी पचास में से कितने बोले गुरुजी अट्ठारह नंबर हमें अनिवार्य है, ये लाना ही लाना है। यहां तक समझे। अब इसका जो सिलेबस होता है वो क्या क्या होता है, इसमें आपको क्या देगा, हिंदी के अंदर तो आपके साढ़े चार सौ शब्द आएंगे, और अगर इंग्लिश की बात करता हूं तो इसमें पांच सौ वर्ड्स होते हैं। तो यहां पर भाई दस मिनट के अंदर साढ़े चार सौ तो कितना आ गया आपका एवरेज, बोले गुरुजी पैंतालीस वर्ड आपको, यानी कि पैंतालीस शब्द एक मिनट में लिखने होते हैं, और इंग्लिश में पचास शब्द एक मिनट में लिखने होते हैं। ये तो आपकी टाइपिंग हो गई। पेपर का बेस बता दिया मैंने, पहला और दूसरा पेपर एक ही दिन में दोनों पेपर होते हैं। टाइपिंग के लिए आपको समय मिलता है, टाइपिंग के लिए समय इसमें दोनों सब्जेक्ट, दोनों पेपर के अंदर आप क्वालिफाई होने के बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, दूसरे जो आपका फेज टू है उसकी तैयारी करनी पड़ेगी।
अब आते हैं आपका सिलेबस। आपका राजस्थान से रिलेटेड जो आपका सिलेबस का जो रेशियो होता है वो ये है, इसमें 50 क्वेश्चन आपसे पूछेगा। राजस्थान की रियासत एवं ब्रिटिश संधियां, अठारह सौ सत्तावन का जन आंदोलन, राजस्थानी संस्कृति विरासत एवं जमाखोर मेला उत्सव, लोक संगीत, लोक नृत्य, वाद्य यंत्र एवं जेवरा, राजस्थान के प्रमुख स्रोत, राजस्थान के एकीकरण, मुगल राजपूत संबंध, स्थापत्य कला की प्रमुख सुविधाएं, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन एवं लोक देवी देवताएं, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल, राजस्थान के प्रमुख राजवंश एवं उनके पत्थर, जो रिलेटेड आपका पूरा का पूरा सिलेबस मैंने यहां पर लगा रखा है। ये आपका किसका है? राजस्थान का जीके। ये आपका क्या है? राजस्थान का जीके है। और अगला सब्जेक्ट कौन सा आता है आपका? मैथमेटिक्स का आता है, जिसमें 50 क्वेश्चन 50 नंबर के होते हैं। ये आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं, पहले के 2013 और 2018 का पेपर और उसके कट ऑफ के आधार पर आप लोग देख लेना। सबसे पहला टॉपिक अगर मैं आपको अर्थमेटिक की बात करता हूं तो ratio, proportion, compound interest, discount, percentage, profit loss, horizontal place, shape, area there और area, the volume of cube, cuboid, seal, cone and cylinder, circle, circumference and area. ये आपका पूरा का पूरा किसका है? बोले गुरुजी मैथ का, जो आप लोगों के ट्वेल्थ सीटी के अंदर सिलेबस था, सेम टू सेम आपका किसमें आता है? आपका RSMSSB LDC में आता है। और यही सिलेबस आपका किसमें आता है? पटवारी में आता है। और अगर थर्ड ग्रेड की बात करता हूं तो इससे थोड़ा सा डाउन, लेकिन टॉपिक सारे उसमें भी यही रहते हैं। क्लियर? अगला आपका कौन सा आता है? बोले गुरुजी साइंस का, जो आप लोगों के लिए दैनिक जीवन में उपयोग होती है साइंस, इसमें बड़ा रोल होता है साइंस का, मैं कह दूं बार बार आपको, क्योंकि 50 क्वेश्चन पूछता है और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों से यहां पर क्या रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, तो ये आप लोगों को थोड़ा सा इसके ऊपर फोकस करना है, मैथ और साइंस और जीके। पहला पोर्शन तो आपका ये हो गया। सेकंड पोर्शन की अगर मैं बात करूं तो आपकी हिंदी आती है, हिंदी भी पूरी आती है जो मैंने लगा रखी है, टॉपिकों के नाम भी लिख रखे हैं सारे के सारे। और ये आपका क्या हो गया बेटा, इंग्लिश का पोर्शन है, ये आपका सेकंड पेपर का है, जो पिछहत्तर पिछहत्तर क्वेश्चन आप लोगों से पूछेगा, डेढ़ सौ परसेंट सौ नंबर का काम करेगा। अब बात कर लेते हैं जो 2018 में कट ऑफ क्या थी। पहले आप लोगों को कट ऑफ के आधार पर बता देता हूं, फिर आप लोगों के जो फाइनल कट ऑफ है वो भी मैं आपको बता देता हूं। आओ बेटा, अगर मैं बात करूं ये नॉन टीएसपी की है, अगर जनरल की बात करता हूं तो ये किसके दोनों पेपरों में जो 40% मार्क जिनके आए थे, हो सकता है देखो 60% हो जाए। यहां पर कितना दिया गया है? बोले मुझे 200 नंबर का पेपर होता है, लेकिन अनिवार्य 40% है, 40% से जो ऊपर आएगा उसी की तो कट ऑफ बनेगी। तो यहां पर अगर जनरल की बात करता हूं तो जनरल में 122 गई थी 2018 में, जेंट्स की और फीमेल की अगर बात करता हूं 108 वीडो कैटेगरी की बात करता हूं तो, और डाइवर्स डाइवर्स की बात करता हूं तो 84, और जनरल की किसमें एससी के अंदर जेंट्स की बात करता हूं तो 92 है, फीमेल की बात करता हूं तो 71 है वीडो कैटेगरी के अंदर, डाइवर्सन डाइवोर्स के अंदर कितनी 71 है। और एसटी की बात करें तो जेंट्स की कितनी 77 है, फीमेल की 70 है, वीडो कैटेगरी 70 70 दोनों के अंदर है। यह आपकी किसकी है? बोले गुरुजी नॉन टीएसपी की, जो आपका पहला पेपर और दूसरे पेपर के मार्क्स के आधार पर आपको टाइपिंग के लिए बुलाएंगे, तो ये टाइपिंग वाली स्किल्स है। उसके बाद में यानी कि ये कट ऑफ छूटने के बाद में आपको टाइपिंग के लिए बुलाएंगे, टाइपिंग होने के बाद में पूरी की पूरी आपकी कट ऑफ बनेगी, वो पूरे 300 नंबर में से बनेगी। आ जाओ अगला कौन सा दे रखा आपका, बोले गुरुजी ये लो। ओबीसी की बात करें तो कितनी थी 2000 जेंट्स की 115.84 थी, फीमेल की बात करें तो 95। तो देखो कितने का गैप है, बोले गुरुजी 20 का गैप है। कितने का गैप है यहां पर 20 का। और विडो कैटेगरी में और डीवी के अंदर कितने की ना ना कोई भी गैप नहीं, ये ही आपकी क्या है सेम है। एमबीसी जनरल की कितनी बोले गुरुजी 86, फीमेल की अगर मैं बात करता हूं तो 83, और विडो कैटेगरी दोनों की नहीं, और सहरिया की भी दी गई है, जेंट्स की कितनी 79, बाकी की नहीं है। अब ये आता आपका कौन सा बोले गुरुजी टीएसपी। टीएसपी की जनरल की बात करते हैं तो जेंट्स की 80 है, फीमेल की 80 है, विडो कैटेगरी में नहीं है। डीवी के अंदर कितनी है 80.17 है। एससी की बात करते हैं तो बिल्कुल जेंट्स की 71 है, फीमेल की 71 है, और एसटी की बात करते हैं तो कितनी बोले गुरुजी 71 71, इसमें ज्यादा परिवर्तन नहीं हुआ है मेल और फीमेल दोनों के अंदर। कट ऑफ और किसकी बोले गुरुजी नॉन टीएसपी की। अब ये क्या आ गई मेरे लाडो आपकी जो क्या हो गई बोले गुरुजी अब हमारी टाइपिंग हो गई। टाइपिंग होने के बाद में जो फाइनल कट ऑफ गई थी वो कट ऑफ ये थी, और इसी के आधार पर आप लोगों को ज्वाइनिंग मिली होगी जो 2018 वाले स्टूडेंट हैं उनको। अगर मैं जनरल की बात करता हूं तो जेंट्स में 220, 300 में से कितने 220। अगर मैं बात करता हूं छत्तीस अठारह, छत्तीस अठारह एक सौ अस्सी, अगर सात इक्कीस किसके आसपास बोले गुरुजी सात इक्कीस दो सौ दस, अगर मैं बहत्तर तिहत्तर परसेंट के आसपास था आंकड़ा। और फीमेल की बात करते हैं तो 208 विडो कैटेगरी में और डाइवर्सन के अंदर कितना एक सौ उनचास। एससी की बात करते हैं तो जनरल फीमेल और ये कितनी 92, 192, 158। भाई साहब ये तो बहुत कम गई है, केवल जनरल के छोड़ के है। एससी की तो एक सौ बानवे है, एक सौ अट्ठावन है। और एसटी की बात करते हैं तो कितनी बोले गुरुजी एससी एसटी एससी के अंदर एसटी के अंदर एक सौ तिरासी और एक सौ बत्तीस। भाई साहब महिलाओं के अंदर और पुरुष के अंदर कितना बड़ा गैप है, यहां पर 50 का गैप है। अब ओबीसी की देख लेते हैं बेटा, यहां पर बोले गुरुजी कितना, यहां पर भी देखो 15 का गैप है। अगर पुरुष की बात करता हूं तो 215 है और महिलाओं की बात करता हूं तो 201 है, 15 का पूरा का पूरा गैप है। विडो कैटेगरी और डाइवर्सन में इसमें है नहीं। एमबीसी की बात करते हैं तो 199, पुरुष की और महिला कितनी 138 है।
अगली क्या है, बोले गुरुजी जो हॉरिजॉन्टल रिसर्च रिजर्वेशन होता है एंड नॉन टीएसपी, यहां पर कितना एक्स सर्विसमैन की 121, ये पूरी की पूरी यहां पर क्या दे रखी है बेटा, कट ऑफ दे रखी है। और यहां पर क्या दिया गया है, बोले गुरुजी नॉन टीएसपी की पूरी की पूरी ये मैंने अभी लगा दिया, दोबारा लग गया, ये आपकी टीएसपी की है। अगर जनरल की बात करता हूं तो 178 जिस साथी के नंबर आए हैं उनका सिलेक्शन हुआ था यहां पर, किसमें, पुरुष का और महिलाओं की 118 बिल्कुल न के बराबर है। थोड़ी सी मेहनत कर लेगा अगर कौन, नॉन टी सॉरी टीएसपी वाला, तो बिल्कुल उसका नाका लग जाएगा। तो ये था बिल्कुल मेरे नौजवान विद्यार्थियों, आप लोगों के लिए एक छोटी सी सूचना थी, इस सूचना ना समझे और इसी के आधार पर आप लोग तैयारी करें। और आप लोगों के लिए राजस्थान अड्डा के ऊपर बिल्कुल यूट्यूब के ऊपर क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है। जिन साथियों को बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है तो मेरी क्लास हमेशा चलती है 4 बजे, और मैथ के अंदर आपको पूरा का पूरा स्कोर करवाऊंगा मैं, टेंशन नहीं लेने का बिल्कुल, बाकी और आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। जितने, जितने भी साथी है सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। धन्यवाद सभी साथियों।